Hello everyone, welcome to my channel. Vishnu भगवान की पूजा कल्कि के रूप में क्या आज हर जगह हो रही है, या विष्णु भगवान ने जितने अवतार लिए हैं उन रूपों में उनके भक्त उनकी पूजा कर रहे हैं? क्योंकि Kalki Avatar लास्ट अवतार कलयुग में आए हैं, अंतिम बार अंतिम समय में। लेकिन इसके पहले श्री कृष्ण की छाप, उनका आकर्षण, Ram जी का आकर्षण, वामन जी का आकर्षण, भगवान बुद्ध का आकर्षण, नरसिंह अवतार का आकर्षण लोगों के मन से भुलाए नहीं भूलता। यानी जो उनके भक्तगण हैं, जिन, जिस रूप में उनकी पूजा करते हैं विष्णु भगवान की, कोई वेंकटेश्वर को मानता है, कोई तिरुपति बालाजी को मानता है, तो जिस रूप में विष्णु भगवान की पूजा होती है, अब उनके भक्त उसी रूप में विष्णु भगवान की पूजा करना चाहते हैं और उन्हें मानने भी लगते हैं। यानी विष्णु भगवान को भी मानते हैं, लेकिन उनके अलग-अलग रूपों में उनकी प्रतिमा मंदिरों में रखी गई है, जहां निरंतर पूजा होती है और भक्तगण उसी रूप में उन्हें देखना चाहते हैं, जबकि भक्तों को पता है कि ये विष्णु भगवान के ही अलग-अलग रूप हैं। अब विष्णु भगवान का ही अंश Kalki Avatar, विष्णु भगवान ही Kalki Avatar, लेकिन कल्कि के रूप में उनके भक्त क्या वही भक्त होंगे जो Ram और Krishna को या भगवान बुद्ध को या वामन अवतार को या नरसिंह भगवान को मानने वाले होंगे, या Kalki Avatar के भक्त अलग होंगे? अगर Kalki Avatar के भक्त अलग होंगे तो Ram, Krishna, वामन अवतार, भगवान बुद्ध और नरसिंह अवतार के भक्तों का क्या होगा? उन्हें किस प्रकार से दर्शन मिलेगा? क्योंकि Kalki Avatar का ही कलयुग में बोलबाला है। तो जब Kalki Avatar का ही बोलबाला रहेगा तो उन भक्तों का क्या? क्या उनका दिल Kalki Avatar तोड़ देंगे? क्या उनकी भक्ति कलयुग में खत्म हो जाएगी? Kalki Avatar में जितने भी भक्तगण हैं, यही Kalki Avatar की खासियत है कि जो जिस रूप में उन्हें देखना चाहे उसी रूप में Kalki Avatar उस भक्त को दर्शन देंगे। लेकिन अगेन कंडीशंस अप्लाई, क्योंकि कलयुग में कंडीशंस अप्लाई वर्ड बहुत ज़्यादा चलता है, तो ईश्वर की भक्ति में भी कंडीशंस अप्लाई भला कैसे ना हो।
क्योंकि जब भक्त दिल से नहीं पुकारेगा, जब सब कुछ न्यौछावर करने के लिए तैयार नहीं होगा, जब भक्त की भक्ति में सरेंडर की भावना नहीं आएगी, तब भला Kalki Avatar उस पर प्रसन्न कैसे होंगे और कैसे उसे दर्शन देंगे? तो सबसे पहले अकॉर्डिंग टू Kalki Avatar condition, surrender की भावना भक्त की भक्ति में ऐसी होनी चाहिए और उसकी भक्ति की पुकार ऐसी होनी चाहिए जिस प्रकार मीराबाई की भक्ति में पुकार थी, जिस प्रकार भक्त प्रहलाद की भक्ति में पुकार थी, उसी प्रकार आपको भी, हमको भी अपनी भक्ति के द्वारा हम Kalki Avatar को कल्कि के रूप में नहीं बल्कि Ram के रूप में भी देख सकते हैं, Krishna के रूप में भी देख सकते हैं, वामन अवतार के रूप में भी देख सकते हैं, क्योंकि उनके पास वो स्किल है। चौंसठ कलाएं मैंने आपको बतलाई हैं, उनमें से एक कला यही है कि वो जब जैसा चाहें, जिस रूप को धारण करना चाहें, वो उसी रूप में प्रकट हो सकते हैं। एक साधारण इंसान के रूप में, एक गरीब के रूप में, एक बूढ़े के रूप में, एक बच्चे के रूप में। अब Ram के जो भक्त रहेंगे वो Ram के दर्शन कर पाएंगे Kalki Avatar में, होंगे Kalki Avatar, लेकिन उनके भक्तों के लिए वो Ram भी बन जाएंगे। वो Krishna के रूप में भी Krishna के भक्तों को दिखलाई पड़ेंगे, वो वामन अवतार के भक्तों को वामन के रूप में दिखलाई पड़ेंगे, नरसिंह अवतार का रूप वो धरेंगे नरसिंह अवतार के भक्तों की खुशी के लिए। तो भक्तों की खुशी के लिए उनकी भक्ति से प्रसन्न होकर Kalki Avatar अलग-अलग रूपों में, जिस रूप में जो भक्त उन्हें देखना चाहे, अपनी भक्ति को न्यौछावर उन पर करते हुए डेफिनेटली Kalki Avatar उस भक्त को निराश नहीं करेंगे। लेकिन हनुमान जी की तरह की भक्ति क्या आज के युग में आसान है? बिल्कुल नहीं। बहुत मुश्किल होता है उस परीक्षा की घड़ी को पार करना। जब Kalki Avatar लेते हैं परीक्षा, बहुत कठोर परीक्षा होती है उनकी। एक साधारण इंसान हिल जाता है, लेकिन उस परीक्षा की घड़ी में जो आगे निकल जाता है अपनी हिम्मत के द्वारा और भक्ति के नाम पर, फिर तो उस भक्ति की जय जयकार और उस भक्त के सामने उस भक्त की पुकार सुनकर Kalki Avatar उसी रूप में उस भक्त के सामने प्रकट होंगे जिस भक्त ने Kalki Avatar को जिस नाम से पुकारा। तो Ram हो या Krishna, विष्णु भगवान के किसी भी अवतार का नाम लेकर आप Kalki Avatar को पुकारिए, देखिए चमत्कार, आपको भी दर्शन मिलेगा। क्योंकि हनुमान जी Ram जी के आदेश पर इसलिए धरती पर एंड तक उनकी जर्नी सतयुग से लेकर कलयुग तक है। क्योंकि Ram जी ने हनुमान जी से वादा किया है कि जब युग परिवर्तन का कार्य कंप्लीट होगा, मिशन Kalki Avatar का कंप्लीट हो जाएगा, तो Ram जी के रूप में Kalki Avatar हनुमान जी को दर्शन देंगे। क्योंकि वो Kalki Avatar का दर्शन नहीं चाहते, वो तो प्रभु श्री Ram के ही भक्त हैं, तो वो श्री Ram को ही पहचानते हैं, उनकी ही भक्ति में डूबे रहते हैं। तो जब हनुमान जी की मदद पूरी हो जाएगी, जब युग परिवर्तन का कार्य खत्म हो जाएगा, तो जिस प्रकार हनुमान जी को Ram का स्वरूप देखने के लिए नसीब होगा Kalki Avatar में, उसी प्रकार सारे भक्तगण जिस रूप में Kalki Avatar से मिलना चाहें, यकीन मानिए Kalki Avatar उसी रूप में अपने भक्तों को दर्शन देंगे। चाहे जिस रूप में वो आना चाहें, जिस रूप में Kalki Avatar को भक्त अपनी भक्ति की, अपनी भक्ति के बलबूते पर अपनी भक्ति से प्रसन्न करके बुलाना चाहें, क्योंकि वो हैं ऐसे अवतार जो किसी भी रूप में कहीं पर भी किसी भी समय प्रकट हो सकते हैं। एक ही रूप एक जगह लेकर नहीं बैठे रहेंगे, एक साथ दस रूपों में, पचास रूपों में, पचास जगह अपने भक्तों को दर्शन दे सकते हैं। ये उनकी योग्यता है और ये है उनकी ताकत। तो कीजिए अपनी भक्ति से प्रसन्न। आप जिन्हें भी मानते हैं या जिनके दर्शन आप Kalki Avatar में करना चाहते हैं, यकीन मानिए Kalki Avatar उसी रूप में आपको देंगे darshan. Thank you very much for watching my video.